नमस्कार स्वागत आपका न्यूस वर्ल्ड इंडिया में आपके साथ मैं हूँ पारुलतियागी और आप देख रहे हैं खास खबर देश और दुनिया को हिला देने वाली कोरोना नाम की बिमारी एक बार फिर अपने पैर पसारने लगी है लोटते कोरोना की सबसे बुरी मार महराष्ट पर पड़ी है और एक बार फिर महराष्ट कोरोना की आहट से सहम गया है इसलिए सवाल उट रहा है कि क्या महराष्ट में फिर से लॉकडाउन लगने वाला है हजारों की संख्या में आए नए केस आने के बाद सरकार ने फिलाल तीन जिलों में लॉक्टाउन लगा दिया है लेकिन आने वाले कुछ दिनों में महराश्ट में स्थिती क्या होने वाली है देखे इस रिपोर्ट में फिर दराने लगा कोरोना, या महराष्ट में होगी लॉटडाउन की वापसी, पूने नासिक में लगा नाइट कर्फिव, क्या फिर थम जाएगी महराष्ट में जिंदगी? साल 2020 कोरोना के लिए जाना जाएगा, क्योंकि कोरोना से देश में जो हाल हुआ, वो सब ने देखा, और महराष्ट एक ऐसा राज्य था, जो कोरोना की सबसे ज्यादा चपेट में आया, लेकिन साल 2020 जाते जाते जन्जीवन समाने होने लगा, हर किसी को लगा कि अब कोरोना से हम जंग जी जाएंगे, और साल 2021 आया, तो हर किसी को उम्मीद थी कि इस विमारी से हम निजात पालेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, और एक बाद फिर महराष्ट में कोरोना ने सभी की चिंता बढ़ा दी है, जी हाँ, महराष्ट के कई शहरों में कोरोना के केस तेजी के सा इसके अलावा नासिक में राद 11 बजे से सुबा 6 बजे तक आवजाही पर भी रोख लगा दी गई है, इसके अलावा यवतमाल, अमरावती और अचलपुर में लॉक्डाउन की खोशना कर दी गई है महराष्ट के अमरावती और अचलपुर में संपूर लॉक्डाउन लगाया गया, आज रात 8 बजे से 1 मार्च सुबा 8 बजे तक लागू रहेगा, यवतमाल, अकोला और अकोट में कल सुबा से लॉक्डाउन रहेगा, इन जिलों में अमर्जंसी सेवाएं चालू रहेंगी मुंबई में कोरोना वाइरस के बढ़ते मामलों को देखते हुए 1355 इमारतों को सील कर दिया गया है, इसके अलावा किसी भी इमारत में 5 से ज्यादा मरीज होने पर उसे एतियातन सील करने का प्राफधान है, साथी राज्यों सरकार ने सारे राज़नेतेक और धार्मिक कार पर पावंदी लगाने का भी अलान किया है, जहां भी लगने की आशंका है, इसके साथ ये सरकार ने संकेत दिये हैं कि अगर सीती बिगरती है, तो पूरे महराष्ट में लॉकडाउन भी लग सकता है महराष्ट के पिष़ल दिनों में कोरोना की केस महराष्ट में रविवार को 6,791 मामले सामने आए, वहीं लगादार तीसर दिन राज़े में 6,000 से जधा नए मामले दर्श किये गाए बात करें, 24 गंटे की तो 24 गंटे में 9,625 मामले सामने आये और साथ ही पिश्टी 24 घंटे में 83 लोगों की कोरोना से जान गई इतना ही नहीं महराश्ट, केरल, पंजाब, मदप्रदेश और 36 गड़ में कोरोना संक्रमन के बढ़ते मामलों ने चिंता बढ़ा दी है महराश्ट के मुख्य मंतरी उद्दव ठाकरे ने कहा है कि अगले 8 दिनों में तैक किया जाएगा कि क्या पूरे राच्चे में लॉकडाउन लगाना पड़ेगा या नहीं पड़ते मामलों को देखते हुए राज्चे के अमरावाती जिले में सुमवार से एक हफ्टे के लिए लॉक्ट discour लगा दिया गया है और इस अंक्रमन को रूपने के लिए केंद्र साकार से प्रभावेत राज्चो को टेस्ट में तेजी लाने के लिगके कहा गया है इधर पढ़ते मामलों की वचा से भारत एक बाफ फिर दुनिया के उन पंद्रवे देशों की सूची में शामिल हो गया है जहां कोरुना के सबसे ज़्यादा एक्टिव केस है मतलब ऐसे मरी जुनका इलाज चल रहा है बाकी या तो ठीक हो चुके है या फिर उनकी मौत हो गई है भारत इस सूची में पंद्रवे नंबर पर पहुँच गया है 30 जनवरी को पुर्तगाल, इंडोनेशिया और आईलेंड को पीछे छोड़ते उबे सत्रुए नंबर पर पहुँच गया था तब उमीद थी कि जल ही दुनिया के टॉप 20 संक्रमत देशों की सूची में से बाहर हो सकता है लेकिन पिछले कुछ दिनों से महराश्ट्र समेथ कई राच्यों में एक्टिव केस फिर से बढ़ने लगे इसकी वजह से भारत अफ फिर दुनिया के सबसे संक्रमत देशों में शामिल हो गया है ब्यरो डिपोर्ट न्यूस वर्ड इंडिया खास खबर में आज के लिए बस इतना ही लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहें न्यूस वर्ड इंडिया